हमारी यूट्यूब चैनल नबूदे सहर में आप सब को एक बार फिर खुशामदीद कहता हूँ पियर स्टुडंट्स आज हम इंग्लिश ग्रामर की क्लास ले रहे हैं इंग्लिश ग्रामर पर हम बात करेंगे और आज के लेक्चर में हम सेंटेंस क्या है और वट और दिप्रेंट टाइप्स आप सेंटेंस इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे आपको समझाने की कोशिश करेंगे हमारी कोशिश होगी कि आज एके लेक्चर में जितनी भी टाइप्स है सेंटेंस के वो सब आपको समझा दे लेकिन अगर वीडियो तवील हो जाती है तो फिर अगरे लेक्चर में जितनी भी किसमें रह जाएगी उसका तस्केरा भी करेंगे तो आई स्टार्ट करते हैं सेंटेंस अलफाज के मजमुए को आन तोर पर हम सेंटेंस कहते हैं जब अलफाज एक तरतीब में हूँ और उन से कोई मफूँ इनसान की समझ में आ जाए तो उसको हम सेंटेंस कहते हैं अब sentence की division जब हम करते हैं जब classification करते हैं तो इसके दू तरीके हैं एक है according to their structure और next जो है वो according to their meaning structure का माना है साखत, साखत के एतवार से sentence की कितनी किसमे है और इसी तरह meaning के एतवार से sentence की कितनी किसमे है तो आज के lecture में हम according to their meaning इसकी पांच किसमे हैं और उन पर बात करेंगे type of sentences according to their meaning there are five types of sentences according to their meaning यानि माने के एतिवार से sentence की पांच किसमे है कौन-कौन सी है तो ये है number one statement number two interrogative sentences, number three imperative sentences, number four exclamatory sentences, number five optative sentences अब हम ये जो मुक्तलिफ टाइप्स हैं इन में से एक एक पर हम तफसीली गुप्तगू करेंगे मिसालों के जरीए आपको समझाने की कोशिश करेंगे statement sentences इसको उर्दू में बयालिया जुमली भी कहते है statement sentences a sentence which denotes a positive or negative statement जिसमें बयान मुवजूद हो वो बयान positive और negative दोनों तरह का हो सकता है ये इनकी examples है अली has a good memory ये क्या है ये positive है he is not a good boy वो एक अच्छा लड़का नहीं है ये भी statement है बयान statement इसकी दो किसमें है negative sentences और positive sentences ये दोनों इसमें शामिल है यहाँ पर है touch me मुझे touch करें तो remember that these sentences are also called declarative sentences assertive sentences ये जो statement है इन sentences को हम declarative sentences भी कहते हैं और assertive sentences भी कहते हैं what about conditional sentences ये मैं आप पर छोड़ रहा हूँ कि conditional sentences क्या statement या जो assertive sentences है या जो declarative sentences है क्या इसकी किसम है या नहीं है और जो conditional sentences है इस पर हम एक मुकमल lecture देंगे इन्शालला नेक्स्ट के इन में कौन-कौन से rules हमने follow करने है नेक्स्ट टाइब है वो है imperative sentences हुक्मिया जुमले हुकम जिसमें मौझूद हो इन imperative sentence expresses a command request or a piece of advice तीन किसम के काम उमूमन इसमें मौझूद हो सकते हैं या तो इन जुमलों में command मौझूद होगा या फिर request इसमें मौझूद होगा किसी काम की दर्खास और या इसमें कोई मश्वरा मौझूद होगा आगर आप किसी को advice देते हैं मश्वरा देते हैं तो वो भी इन जुमलों में आप लिखते हैं इन जुमलों को हम क्या कहते हैं imperative sentences या हुकम या जुमले examples है command यहां पर command है command की जो example है open the door दर्वाजा खोल आप किसी को कहते हैं किसी को हुकम देते हैं कि दर्वाजा खोल दे तो open the door leave the room at once कमरे से फ़ौरन बाहर निकल जाओ तो इसमें भी क्या है हुकम है request किस से करते हैं have mercy upon us या किसी को मश्वरा देते हैं advice देते हैं respect your elders यहां भी है touch me तो इसमें क्या है देखते हैं remember that in imperative sentences verb comes at the start of the state sentence verb यहां पर शिरू में आता है यो फैल है जो वर्ब है वो start of the sentence पर आएगा next जो time है वो interrogative sentences है सवाल यह जुमले जिसमें कोई सवाल पूचा जाए कोई question पूचा जाए तो उनको हम क्या कहते हैं interrogative sentences कहते examples है what is your opinion do you go to college इन जुमलों में देख ले एक तो question mark है यह जुमले के आखर मैं जरूर लगाना है अगर आप यह निशान नहीं लगाएंगे तो आपका sentence जो है वो गलत तसवर किया जाएगा next जो है words है question words जिनके जरीए हम question पूचते हैं जिन में what है when है where है who etc इसी तरह helping verb भी बाज अवकात हम किसी sentence की शुरू में लगाते हैं is, was, do, or, can, वगएरा वगएरा यह सब जो है इन के जरीए भी हम question पूचते हैं अब जो next type है वो है exclamatory sentences जिन में ताज्जब का इजहार हो sudden feeling का इजहार हो जजबात का पूरी इजहार यहां पर मैंने लिका है किसी खौफनाक मन्जर को आप देखते हैं और अच्छानक आपकी मूँ से कोई जुमला निकलता है या फिर कोई खुशगवार माहोल आप देखते हैं अच्छानक और अच्छानक आपकी मूँ से कोई sentence निकल जाता है तो इन sentences को हम क्या कहते हैं इस तैजब या जुमले कहते हैं या exclamatory sentences इनको कहते हैं An exclamatory sentence expresses some sudden feelings अच्छानक जजबात का फूरी इजहार या अच्छानक जजबात का इजहार इस तरह की जुमलों में किया जाता है एक्जेम्पल है हुर्रा और साइड हैस वन देमेच एलास ते दे यंग मैन मिट विट इन एक्सिडेंट ये क्या है खुशी का इजहार है इसमें अफसोस या गम का इजहार है ताज्जब का इजहार है लास्ट जो सेंटेंस है तो ये जो साइन है इसको this is called sign of exclamation इसको sign of exclamation कहा जाता है अब ये sign of exclamation इन सेंटेंस में आता है और आपने इस sign को कहा पर लगाना है तो यहाँ आपर हमने कुछ बात ही लिगी है फुट sign of exclamation just after exclamatory words जो exclamatory words है लास्ट जो स्लाइड था जिसमें हमने examples लिखी थी इन में हुर्रा, एलास, वाउ एट्सेटरा बहुत सारे अलफाज है exclamatory words जिनको हम कहते हैं उनके फौरण आपने वो लगा देना है इदर देख लिए इदर हुर्रा के फौरण बाद हमने words sign of exclamation जो है वो यहाँ पर लिखा है इसी तरह next जो जुमला है sentence है इन में एलास के फौरण बाद हमने ये जो निशान है ये हमने लगाया है next one है sentences will end with full stop ये जो sentences है इनके आखर में आपने full stop लाजमी लगाना है अगर full stop नहीं लगाएंगे तो आपका sentence जो है वो गलक तसवर होगा next one है when an exclamatory sentence start with what or how then sign of exclamation should be placed at the end of the sentence अगर कोई exclamatory sentence है और वो how या what से start हो जाए what a beautiful man how beautiful the moon is ये क्या है ये what और how से ये sentence स्टार्ट हो रहे है तो इनमे क्या है इनमे आपने जो exclamatory sign है sign up exclamation है ये आपने sentence के आखर में लगाना है यहाँ पर how के बाद कुछ लोग लगाते है जो के गलत है इन जुमलों में जिनमे how और what आ जाए और how या what के जरीए जजबात का इसहार किया जाए sudden feeling का इसहार किया जाए ताजब का इसहार किया जाए तो फिर आपने क्या करना है last में at the end of the sentence आपने ये निशान लगाना है no full stop should be used यहाँ पर आपने फिर full stop भी इस्तेमाल नहीं करना है इस जुमले में देखने full stop मौझूद नहीं है बलकि full stop की जगा पर क्या है sign of exclamation है next जो टाइब है वो है optatio sentences या निदाया जुमले निदा खाहिश का इसहार हो जिसमें तमन्ना का इसहार हो दौाय इन में मौझूद हो तो इन जुमलों को हम क्या कहते हैं optatio sentences या निदाया जुमले इनको हम कहते हैं वैसे अरबी जबान में निदा आवास को कहा जाता है जब आप किसी को आवास देते हैं तो उन जुमलों को निदाया जुमले कहते हैं examples है may you leave long खुदा करे के तुम बहुत लंबी जिन्दगी जिये दौा है इसमें तो would that at work spring forever ये इसमें तमन्ना का इजहार है के हमेशा हमेशा अगर बहार होती तो कितना अच्छा होता इसमें क्या है? विश का इजहार है जो उपर वाला sentence है इसमें क्या है? इसमें दौा है तो इनको हम दौाईया जुमली भी कहते है तमन्नाईया जुमली भी कहते है निदाईया जुमली भी कह सकते है more क्या है आगे? इन जुमलों में तमन्ना या दौा का इजहार होता है ये जहन में रख ले और next one जो है sign of exclamation should be placed at the end of the sentence जो sign of exclamation है वो आपने कहां पर sentence की end पर आपने वो लगा देना है तो dear students हमने बात complete की है meaning के अदिबार से या माने के अदिबार से जुमली की जिती भी types थी 5 types है उन पर हमने बात की है जो next lecture है उन में हम according to their structure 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 के इतिबार से जुमलों की कौन कौन सी किसमे है कितने किसमे है और सही तोर पर हम उन में अलफास की तर्टीब क्या किस तरह लगानी है जो punctuation है commas है वगएरा वो हमने कैसे लगानी है कहां पर लगानी है तो वो सारा कुछ हम next lecture में हम डिसकस करेंगे तब तक मैं इजाज़त चाहता हूँ इस उमीद के साथ कि आप जहाँ भी रहे खुश रहे और माफूज रहे अल्ला निगे हमा